रमेश शर्मा मैन, आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, सज्जनों, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। मेरा कवि आपको व्यवहारशील लगे तो मैं आपके चरणों में मेरी दरखास्त की अपील कर रहा हूँ। आपसे मेरा विनम्र नितांत अनुरोध है, आप मेरी दरखास्त की अपील करें। हरे हरे। जिन्हें जैसो करियो तैसो भयो है। हरे हरे। जिन्हें जैसो करियो तैसो भयो है। हरे हरे। भजन करे पाताल में प्रकट होई आकाश, दाबी दूबी ना दबे कस्तूरी की बास। हरे हरे। माली कुंभकार मिल ऊँट एक भाड़े लियो, एक बाजू भाजी पान दूजे घट धरियो है। आगे माली पीछे कुंभकार रखवाल रहो। ऊँट भाजी खाए खाए बोझ खाली करियो है। वरजे कुलाल नाही कहा मेरी हानि या मैं, एक बाजू बोझ खाली होता से पर्यो है। फूटे सब घट कुंभकार पछताई महा, कह सूर रे जिन जैसो कियो तैसो भर्यो है। पुण्यात्माओं, गांव से दूर मेला लग रहा था। मेले में कई अपना माल बेचने के लिए आए हुए थे, कई कुछ खरीदने के लिए तो कई यूं ही घूमने फिरने के लिए आए थे। एक माली भाजी फल फूल आदि बेचने के लिए और कुम्हार मिट्टी के घड़े आदि बर्तन बेचने के लिए जाना चाहता था। वे दोनों अपना बोझ ढोने के लिए साधन की तलाश में थे। मित्रों, एक ऊंट वाला दोनों की पहचान का था। दोनों ने मिलकर उससे एक ऊंट किराए पर लिया। उस पर एक तरफ भांजी पत्ते लादे गए और दूसरी तरफ मिट्टी के बर्तन। अब वे ऊंट को लेकर मेले की ओर रवाना हुए। मित्रों, ऊंट के आगे आगे माली चल रहा था और पीछे पीछे कुम्हार। ऊंट ने चलते चलते मुंह मोड़ा और भाजी की गठरी से कुछ भाजी खींचकर खा ली। ये दृश्य देखकर कुम्हार को बड़ा आनंद आया। थोड़ी देर बाद ऊँट ने थोड़ी भाजी और खा ली। कुम्हार को बड़ा मजा आया। उसने सोचा, खाने भी दो, मेरे घड़ों को तो ये ऊँट खा नहीं सकता है, ये माल तो माली का है। मित्रों, इसमें मेरी क्या हानि है? इस माली ने भी क्या माल लिया बेचने के लिए कि जिसे जिस पर लादा उसे वही खाने लगा।
ये ऊँट टेढ़ा मुंह करता है तब कैसे दिखता है। इस प्रकार कुम्हार ने ऊँट को भाजी खाते हुए नहीं रोका और वह ऊँट को भाजी खाते हुए देखकर खुश होता रहा। मित्रों, पुण्यात्माओं, जब ऊँट ने एक बार बहुत सारी भाजी मुंह में भरी ली तब कुम्हार को जोर से हंसी आ गई। माली ने पीछे फिरकर देखा और वह सारी बात समझ गया। उसे बड़ा दुख हुआ मित्रों, अरे इस कुम्हार ने कैसी दुष्टता की है, इसे मेरा नुकसान देखकर बड़ा मजा आ रहा है, प्रश्नवाचक चिन्ह। पर मुझे ये प्रश्नवाचक, इसे अपना नुकसान नहीं दिख रहा है। उसने कुम्हार से कहा, हंस हंस ले, अभी तेरी हंसने की बारी है, आगे चलकर क्या होता है सो पता लगेगा। हड़ हड़ से कुम्हारड़ी माली केरा बोट, आगे चलकर देखिए किन करवट बैठे ऊँट। हरे हरे। ऊँट पर लदे हुए बोझ में एक तरफ भार कम हो जाने के कारण संतुलन बिगड़ गया और कुछ कदम आगे जाने पर वह बोझ नीचे गिर पड़ा। कुम्हार के सभी बर्तन फूट गए। वह एकदम रोने लगा। तब माली बोला, हंसा है तो रोना भी पड़ेगा। हरे हरे, हंसा है तो रोना भी पड़ेगा। तूने मेरा बुरा सोचा था, मेरी हानि देखकर तू खुश हुआ था, उसका फल भुगत। अब तेरा तो कुछ भी नहीं बचा है, परंतु मेरी भाजी तो अब भी बहुत कुछ बच गई है। Something is better than nothing. गेहूं की रोटी नहीं बची, बाजरे की रोटी बच गई है। शिक्षा है मित्रों, आवाज की दुनिया के दोस्तों। जिन्हें जैसो कियो तैसो भरियो है, अर्थात जो जैसा करता है उसे वैसा ही फल मिलता है। मित्रों, किसी की हानि होते हुए देखकर खुश नहीं होना चाहिए। आवाज़ की दुनिया के दोस्तों, दूसरे की हानि को रोकने में अपना ही लाभ है। हरे हरे।